हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपको दिखाती हूँ, आज मैं देखिए garden में क्या काम कर रही हूँ। आज सुबह का टाइम है नौ दस बजे का, तो आज मैंने कहा ये बहुत दिनों से लंबा पड़ा हुआ काम था। एस्पेरेगस बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो गई थी, एक्स्ट्रा ही ग्रोथ हो गई है एस्पेरेगस में, और अनइवन ग्रोथ हो रही है, एक तरफ को ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। और जो खाद दी थी ना मेरे हस्बैंड ने, वो भी एक तरफ कोने कोने में दे दी, अच्छी तरह सेंटर में नहीं दी। तो अब मैं इनकी प्रूनिंग करती हूँ ताकि जो नई खाद दी है उसका न्यूट्रिशन मिलके इनमें इवन ग्रोथ हो। अनइवन ग्रोथ होके एक तरफ को ज़्यादा होके और फिर ये एक दूसरे में उलझ रहे थे। और ये जो सामने पड़ा हुआ स्टैंड है ना, इस इसमें भी पता नहीं चल रहा था क्या रखा हुआ क्या नहीं, इतना एस्पेरेगस का जंगल हो गया था। अगर एस्पेरेगस बढ़ जाए ना बहुत ज़्यादा तो उनको ट्रिम करके रखना चाहिए। और जैसे खाद अगर आपने भी दी है तो खाद के बाद बहुत ज़्यादा इनकी जो ये देखिए खाद को सेंटर में कर रही हूँ। अभी क्या है, इनकी रिपोर्टिंग भी होने वाली है, लेकिन अभी मेरे पास टाइम नहीं है रिपोर्टिंग का। दिवाली आ रही है तो रिपोर्टिंग तो मैं देखूँगी इनकी फरवरी में करूँगी शायद अब। तो अभी क्या कर रही हूँ कि इनके जो है खाद को सेंटर में कर रही हूँ, कटिंग कर रही हूँ ताकि पानी दें। तो ये खाद एकदम कोने पे डाल दी थी उन्होंने, तो वो कोने वाली खाद जब पानी देती थी तो बाहर गिरती थी। अब मुझे एक एक गमला यहाँ से दीवार पे से उठा के ला रही हूँ और इसको प्रॉपरली, अच्छा इसमें कांटे बहुत होते हैं तो कांटे बहुत चुभते हैं। अगर आप लोग एस्पेरेगस के साथ काम करें तो ग्लव्स पहन लें, कपड़े वाले जो आते हैं, तो ये जो है ना चुभते बहुत हैं हाथ में इसके कांटे, स्पेशली जो इनकी डंडियाँ सूख जाती हैं ना वो बहुत। तो अब मैं एक एक करके फटाफट आप लोगों को थोड़ा फास्ट करके दिखा रही हूँ और बहुत टाइम लगा इसको मुझे करने में। आप देखिए कितने पत्ते निकल रहे हैं, और ये जितने सारे पत्ते निकलेंगे ना इनको इकट्ठा करके कंपोस्ट बिन में डाल दूंगी। अच्छा, इतने ज़्यादा अगर पत्ते निकलते हो ना, अगर आपके पास कंपोस्ट बिन नहीं भी है, अगर आप टेरेस में कर रहे हैं तो किसी ग्रो बैग में डाल दें इनको, या किसी बड़े गमले में डाल के और ऊपर से मिट्टी डाल दें, तो ये धीरे धीरे डिकम्पोज हो जाएंगे। और अगर ज़मीन है आपके पास और आपने कंपोस्ट पिट भी नहीं बनाया हुआ कुछ, तो भी सिंपल गड्ढा खोद के इन पत्तों को उसमें दबा दें और ऊपर से छाछ का पानी दे दें और ढक दें मिट्टी से, तो अपने आप इनमें जो है डिकम्पोज होके खाद बन जाएगी। और ये बड़ी क्वांटिटी में निकल रहे हैं, बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा ग्रोथ हो गई हुई है इनमें पौधों में।
अब इनको देखिए कितनी ग्रोथ है इसमें, इनकी ड्राई पत्तियाँ पहले काट रही हूँ, फिर दूसरी काटूँगी और इनमें खाद जब देते हैं ना तो कटिंग कर दूँगी तो एक तो जो है इनको अच्छा रहेगा कि इनकी ग्रोथ इवन होगी साथ साथ करती रहूँगी और ये उलझ उलझ के सारे गमले गिरने का डर रहता है और सारा उधर की तरफ़ से ना रोशनी को रोकते हैं। ये अब इनको कट कर दूँगी तो सर्दियों में इनमें से होके अच्छी सी रोशनी आएगी अंदर की तरफ़ और धूप भी आएगी और दूसरे ये जो सामने फ्रंट वाली दीवार पे पौधे रखे हैं इनको मिलेगी। यहाँ साइड ये वेस्ट साइड है तो इस तरफ़ से धूप आती है अच्छी, अगर इसमें पौधे नहीं हो इतने। कई बार मेरा मन करता है ये गमले इधर से हटा दूँ, ये धूप और रोशनी को कई बार रोकते हैं, पर ये अब रखे हुए हैं तो और जो राजस्थान में रहते हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा पौधा है एस्पेरेगस। इसमें इसको पानी कम चाहिए, इसकी जड़ों में पानी स्टोर रहता है, तो इस हिसाब से भी ये बारह महीने गर्मी में जब पड़ती है ना मई जून की, तो इसको कोई नुकसान नहीं होता है, ये उतना ही ग्रीन पड़ा रहता है। हैंगिंग बास्केट में लगाओ आप, किसी कंटेनर garden में लगाओ, सब में ये बहुत खूबसूरत लगता है, ग्रीन रहता है एकदम हर वक्त। मेरा बहुत इसीलिए फेवरेट प्लांट है, मैंने बहुत सारा लगाया हुआ है हमारे यहाँ के एनवायरनमेंट के हिसाब से। देखिए ये मैं इसकी जो जड़ें हैं ना साइड में ओवर ग्रो हो रही हैं, बाकी अब इनको रिपॉटिंग तो मैं इनकी फरवरी में ही करूँगी। तो इन जड़ों को थोड़ा थोड़ा हटा रही हूँ देखिए साइड में से, ताकि मिट्टी थोड़ी नीची हो जाए, पानी दें तो उसके लिए जगह बनी रहे, है ना। अच्छा अभी ये बहुत ज़्यादा ऊपर है ना तो नुकसान भी नहीं होगा, सर्दियों में इतना ज़्यादा पानी पौधों को चाहिए नहीं होता है। और फरवरी में मैं इनकी रूट प्रूनिंग करके नीचा कर दूँगी, क्योंकि गर्मी में फिर पानी इनको ज़्यादा चाहिए होता है ना पौधों को, तो इसलिए अभी मैं इनकी रिपोर्टिंग नहीं कर रही हूँ, टाइम नहीं है अभी मेरे पास बिल्कुल भी। तो और इनको एकदम गंजा कर रही हूँ देखिए आप, ताकि नई नई ग्रोथ आए और बहुत अच्छी ग्रोथ हो। ये करीब सेवन है इस साइड पड़े हुए हैं गमले, और फ्रंट वाले पे भी उल्लू वाले प्लांटर पड़े हुए हैं मेरे, उल्लू शेप वाले, उसमें भी एस्पेरेगस हैं, उसकी भी मैंने बहुत प्रूनिंग की। और बीच में एक्चुअली क्या हुआ कि वो लाइट चली गई थी, लाइट नहीं गई थी <laughs> लाइट बोल रही हूँ, मेरे जो मैंने ये शुरू किया ना बनाना तो मेरे फ़ोन में बारह परसेंट बैटरी थी, और फिर जो है वो मैंने कहा बनाना शुरू कर दिया, वो बीच में बैटरी ख़त्म हो गई। फिर अब मैंने कहा बैटरी चार्जिंग लगाऊँगी, उतनी देर काम थोड़ा ना रोकूँगी, काम एक फ़्लो में हो जाता है। और जैसे कांटे वाटे हैं, पत्ते फैले हुए हैं बॉडी पे, ऐसे हाथ पे और लगे हुए हैं पैरों पे, तो वो फिर ये इसमें कांटे होते हैं छोटे छोटे चुभते हैं। फिर मैंने कहा ये एक एक बार ख़त्म करके काम फिर नहा के कपड़े बदल लूँगी, तो तब तक फ़ोन चार्ज होता रहा। मैंने कहा मैं मेरा काम कर लेती हूँ और एंड में कंक्लूजन कंक्लूड कर दूँगी इसको दिखा के। तो ये सारे उनको भी किया मैंने, आज मैंने बहुत मेहनत का काम किया, इन गमलों की भी प्रूनिंग करी। ये प्रूनिंग करना ना इसका स्पेशली बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसमें बहुत कांटे होते हैं, सारे हाथ घायल हो जाते हैं इसका काम करते हुए। अगर आपने ग्लव्स नहीं पहने हो ना, तो अब मैं ग्लव्स ऊपर लेने जाती आलस के मैंने कहा इसको अभी कर ही देते हैं। कई दिनों से सोच रही थी, रोज़ आलस हो जाता था, आज मैंने कहा ये काम कर ही देते हैं। तो अब ये गमले सारे मैंने कर दूंगी मैं, और फिर शाम को मेरे हस्बैंड ऑफिस से आएंगे ना तो उनसे रखवाऊंगी, उनसे बस उतार मैंने लिए हैं, रखवाने का काम अब उनसे करूँगी। तो ये सारे देखिए कितना ये बहुत मेहनत का काम है, ये जो आपको लग रहा है मैं ये छी नीचे से निकाल निकाल के जड़ों को काट रही हूँ ना, मेहनत बहुत लगती है इसमें, दम बहुत लगता है। तो इनको करके इतने ज़्यादा ये पत्ते इकट्ठे हो जाते हैं कि इनकी कंपोस्टिंग करें तो ये बहुत अच्छी खाद मिल जाती है हमें पौधों को देने के लिए। अच्छा, इनको सुखा के आप गमले में नीचे बिछा दें, मैं सुखा के बिछाती हूँ, गीले को मत किसी भी चीज़ को आप गमला जब लगाते हैं ना तो गीले पत्ते वगैरह मत रखा करें, उससे फंगस का डर रहता है। अगर लगाएं पौधे के बेस मतलब गमले के बेस में मिट्टी भरते वक्त तो उसमें थोड़ा सा फंजीसाइड डाल दिया करें। अब मैं एक एक गमला उठाती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, लेकिन मुझे GARDENING के काम में मज़ा बहुत आता है। ये एक आपकी एक्सरसाइज भी हो जाती है और आपको कुछ क्रिएटिव लगता है। मैंने इनको कटिंग की है, अब इसमें नई पत्तियां आएंगी, ग्रोथ होगी इनमें, तो बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, एक चीज़ और है, इस टाइम ना अगर आपके एस्पेरेगस में फ्रूट्स आ रहे हैं, ग्रीन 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 कलर के फ्रूट्स आते हैं, बेरीज जैसे, बेर जैसे, फिर वो पक जाते हैं तो लाल हो जाते हैं, फिर उसमें बीज निकाल के इनको उगा भी सकते हैं। तो अगर बहुत सारे बीज आ रहे हैं और आप चाहते हैं कि अब वो बीज कलेक्ट करके नए पौधे बनाएं, तो फिर आप अभी प्रूनिंग रहने दें। मेरे इन वाले पौधों में बीज नहीं आ रहे हैं तो मेरे को कटिंग करनी है, क्योंकि उलझ चुके हैं ये गमले, गिरने का भी डर है, आपस में उलझ जाते हैं। और ये धूप और हवा को भी रोक रहे हैं, सर्दी के दिनों में धूप चाहिए होती है। और इससे क्या है कि घा जो खाद दी थी ना वो भी अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं थी, उसको भी मैंने अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और इनको लगाए जा रही हूँ। और उसके बाद जो है मैं वो फिर देखिए ये कटिंग करती जा रही हूँ। उसके बाद इन उल्लू वाले प्लांटर्स की कटिंग भी करूँगी। उसकी रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई जैसे मैंने कहा, क्योंकि उसकी जो है वो चार्जिंग फ़ोन की ख़त्म हो गई थी। मेरे को ये बहुत रहता है, कोई लगा दे मेरे फ़ोन को तो लगा दे, मैं चार्जिंग का कम ध्यान रख पाती हूँ। अच्छा, ये जो सामने आपको स्टैंड दिख रहा है ना, इस स्टैंड के पौधे भी हाईलाइट नहीं हो पा रहे थे, इतना ज़्यादा ऊपर इन्होंने ग्रीन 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 कर भर लिया था ना, आपस में गुथ गए थे ये आपस में प्लांट्स, तो वो भी हाईलाइट नहीं हो रहे थे। अब उनको भी जगह मिलेगी, वो पौधे भी कुछ दिखाई देंगे। और थोड़ा सा ना ट्रिम्ड अच्छा लगता है, जैसे हम लोग भी हैं, बाल ग्रूम हो अच्छा अच्छा लगता है ना। ऐसे जंगल जैसे उगे हुए पौधे अच्छे नहीं लगते हैं, दिवाली पे कोई आते हैं सब देखते हैं, है ना। तो इसलिए इनकी करनी बहुत ज़रूरी थी और काफ़ी दिन से मैं सोच रही थी। मुझे इसको करने में करीब एक डेढ़ घंटा लग गया है और देखने में ऐसे थोड़ा सा लग रहा है कि हाँ थोड़ा थोड़ा सा काम है, फटाफट हो गया होगा ये, है ना। ऐसा नहीं है, मेरे को इसको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया है।
और धीरे धीरे कैंची से कर, करते रहो तो। अभी मैंने इसकी ना शेप नहीं दी है, अभी मैंने सिर्फ इसको अच्छी तरह से ट्रिम कर दिया है, है ना। शेप जब तब दूंगी इनकी जब ये थोड़े से इनकी शेप बहुत अच्छी, टॉपियरी गोल ऐसे बॉल जैसे टॉपियरी भी बहुत अच्छी बनती है इनकी एस्पेरेगस की, वो भी बनाती हूँ मैं कई बार जब अच्छी ग्रोथ हो ना चारों तरफ। अभी जो है ना इनकी ग्रोथ एक तरफ ऐसे बेल जैसे लटक रहे थे ये, तो अभी तो मैंने इनको ट्रिम कर दिया है, जब इनमें थोड़ी ग्रोथ होगी ना फिर मैं इनको जो है वो शेप दे दूँगी। और वो जो कोने में एक लास्ट गमला है उसको तो मैं सोचती हूँ वहीं अच्छी तरह से ट्रिम कर दूँगी। बाकियों को मुझे इसलिए उतारना पड़ा कि साथ वाले गमलों से उलझे हुए थे पौधे, तो उनको तो मैं वहीं कर दूँगी अच्छी तरह से ना। अब देखिए ये मैंने छः सात गमले थे ये, अब मैं कर चुकी हूँ, नहा धो ली हूँ और जो प्रूनिंग उसकी भी मैंने कर दी थी आउल वाले प्लांटर्स की, और बाकी जो पौधे हैं ना उनकी कईयों की जो है वो सूखी पत्तियाँ वगैरह बहुत सारे पौधों की मैंने हटा दी थी। और अब देखिए इनको सारों को इकट्ठा कर लेती हूँ और इकट्ठा करने के बाद अब इनको बैग में डाल दूँगी और फिर देखती हूँ या तो इसको किसी गमले में डाल दूँगी, कंपोस्ट वाले पिट में डाल दूँगी, है ना, या फिर किसी गमले में डाल के ढक के रख दूँगी, मिट्टी के ऊपर एक लेयर डाल के। तो देखती हूँ इसका क्या करती हूँ। बहुत सारा है ये, अच्छा खासा जो है ना उसका माल ताल तैयार हो गया है कंपोस्टिंग का, है ना। अब इसमें देखिए बारह बज गए हैं मेरे को, बारह साढ़े बारह, और अब जो है मैं ये करके और क्लीनिंग थोड़ी बहुत इस झाड़ू वाड़ू लगाऊंगी। देखिए काम इतना ज़्यादा हो जाता है GARDENING में, क्या है मेहनत बहुत होती है, चाहे आप सब्जियां लगाएं चाहे दूसरा करें, मेहनत बहुत ज़्यादा हो जाती है, है ना। ये देखिए अभी बरसातें गई हैं, अभी पूरी तरह से अरेंज नहीं हुआ है, अब दिवाली पे ही होगा अच्छी तरह पूरा गार्डन अरेंज, क्योंकि वो ही चले जा रहा है उसी मोड में हम। ये देखिए इनको भी अच्छी तरह से कटिंग कर दी है सबको मैंने, और जो ये जेड है इनकी भी कुछ कुछ की कटिंग कर दी है, कुछ की बाद में करूँगी। देखिए कितना पत्तियाँ इकट्ठी हो गई हैं, और इनकी भी कर दी है। नौलिना की पत्तियाँ भी मैंने काट दी हैं, बहुत बड़ी बड़ी हो रही थी। तो ये सारा काम करके मैं हटी हूँ। अब मैं जो है बस इसको इकट्ठा कर दूँगी, किसी उसमें डाल दूँगी बड़े थैले वगैरह में, बड़ा वाला डस्टबिन बैग लेके उसमें डाल दूँगी। फिर देखती हूँ इसको कहाँ डालती हूँ, और किसी खाली गमले में भी डाल दूँगी मैं, ऊपर मिट्टी डाल के, वो भी सही रहेगा, उसमें कंपोस्टिंग भी होती रहेगी आराम से, है ना। और गमले को उठाया और कंपोस्ट निकाल ली, वो भी आसान रहता है। मेरे पास बहुत सारे बीस इंच के गमले खाली पड़े हैं, तो उनमें भी ये काम कर लूँगी। ये देखिए इनका भी धीरे धीरे garden में कुछ ना कुछ करने करती रहती हूँ मैं। अब आपको सोचती हूँ GARDENING वर्क्स अपने दिखाया करूँ, आपको पता चले कि मैं रोज़ रोज़ कितना टाइम स्पेंड करती हूँ garden में, क्या करती हूँ। Okay friends, bye.